Good morning friends, welcome to Step Study Centre by Mukul sir. जैसा कि आप लोगों को मालूम कि हम अभी वर्तमान में M P P S C pre के लिए कक्षाएं चला रहे हैं, जिसमें आप लोगों को हम मध्य प्रदेश की भौतिक विभाग या प्रदेश के बारे में बता रहे थे कि मध्य प्रदेश का भौतिक प्रदेश कैसा है, कहाँ कहाँ कौन कौन से पर्वत हैं, कौन से पठार हैं, वहाँ की सर्वोच्च चोटी कौन सी है, तो बारे उसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे। तो सबसे पहले देख लेते हैं हम आज का मोटिवेशनल कोटेज। तो मोटिवेशनल कोटेज क्या कह रहा है, बेहतरीन व अच्छे दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। समझ में आया? बेहतरीन और अच्छे दिनों को अगर आपको पाना है ना, तो बुरे दिनों से आपको लड़ना सीखना होगा कि आपको रात में जागना होगा। बिना रात में जागे आप ये नहीं कर सकते। आप नहीं, रात का जागना मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि आप रात में ही जागिए, लेकिन कहने का मतलब ये है कि आप मेहनत ऐसी कीजिए कि आपकी मेहनत का आपको कुछ लाभ ज़रूर मिले। नहीं तो क्या होता है, आप लोग पढ़ते हैं, सब बच्चे पढ़ रहे हैं, आपको मालूम है, आपकी क्लासमेट भी पढ़ रहे हैं, जितने भी व्यक्ति हैं वो सब पढ़ते हैं, लेकिन आपको मालूम है कि हर बच्चे को नौकरी क्यों नहीं लगती है? तो उसका कारण कुछ रहता है। उस कारण को मैं आज आप लोगों को बता देता हूँ। उसका कारण है कि हर बच्चा अगर अच्छे से पढ़ने लगेगा ना, तो फिर सभी बच्चों को नौकरी लग जाएगी, और सभी बच्चों को नौकरी लग जाएगी, फिर काम करने वाला भी तो चाहिए। आपको मालूम है यदि सभी कलेक्टर बन जाएंगे तो उनका जो लेखपाल कौन बनेगा, उनका जो पीए रहता है वो कौन बनेगा। तो उनको भी बनने के लिए भी तो वो चाहिए ना कि भाई एक लेखपाल बने, एक वो ड्राइवर भी चाहिए उनको, एक अपना, एक उनके गार्डनर भी चाहिए। इन सब के लिए वो क्या करते हैं कि भगवान ने ऐसा किया, सबका दिमाग ऐसा नहीं किया भगवान ने कि सब जन कलेक्टर बन जाएं। नहीं तो इसीलिए है कि अगर आप मेहनत करेंगे तो आप कलेक्टर बनेंगे, नहीं तो आप माली बन ही जाएंगे। और माली नहीं बन पाएंगे, माली भी बनने के लिए इंटरव्यू देना पड़ता है, इसको भी ध्यान रखना। नहीं तो आप सोच रहे होंगे कि मैं तो माली की जॉब कर लूँगा, तो माली के लिए भी आपको इंटरव्यू देना पड़ता है, ठीक ना। तो इसका ये आज का मोटिवेशनल कोटेज क्या है, बेहतरीन व अच्छे दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है, ठीक ना। तो हम पढ़ते हैं लेक्चर की तरफ। क्या है लेक्चर? तो लेक्चर में हमें पढ़ना है आज पूर्वी पठार। पूर्वी पठार कहाँ है? तो मध्य प्रदेश के उत्तर पूर्वी भाग में बघेलखंड का पठार विस्तृत है। कहाँ है? उत्तर पूर्वी भाग में देखने को मिल जाएगा आपको। यह कहाँ कहाँ देखने को मिलेगा आपको? सीधी, कटनी, उमरिया और शहडोल जिलों में विस्तृत है। कौन कौन से जिले हैं? सीधी, कटनी, उमरिया और शहडोल जिलों में आपको ये विस्तृत देखने को मिल जाएगा। इसके उत्तर में उत्तर प्रदेश, उत्तर पश्चिम में विंध्याचल कगार प्रदेश, पूर्व में छत्तीसगढ़ राज्य का बघेलखंड प्रदेश, बघेलखंड प्रदेश और दक्षिण में सतपुड़ा श्रेणी आपको देखने को मिल जाएगी। और इसके पश्चिम में नर्मदा घाटी भी है, ठीक ना। आपको हम मैप इसके बारे में दिखा चुके हैं, लेकिन अभी मैप हमारे पास है नहीं, क्या है वो स्लाइड डिलीट हो गई है, तो हम मैप आपको बाद में अगले वाले लेक्चर में दिखा देंगे। इस प्रदेश में सोनी एवं इस प्रदेश में सोनी एवं उसकी सहायक नदियों में छोटी महानदी, जोहिला, गोपद दिख रही है यहाँ पे, ये है जोहिला, गोपद, बनास, रिहंद, कान्हा आदि उल्लेखनीय है। कौन कौन सी हैं? महानदी, जोहिला, गोपद, बनास, रिहंद, कान्हा आदि देखने को मिल जाएंगी। किसकी? सोन है या सॉरी ये गलत लिखा गया है, कौन है ये? सोन, सोन नदी, इसको ध्यान रखते हैं, सोनी नहीं है शायद, देख ले लेते हैं कौन सी नदी है यहाँ पे, सोन नदी है, हाँ सोन नदी ही दी गई, ठीक ना, इसको ध्यान में रख सकते हैं आप। सोन नदी कौन कौन सी, छोटी महानदी, जोहिला नदी, गोपद नदी, बनास नदी और रिहंद और कान्हा नदी इसमें उल्लेखनीय देखने को मिल जाएंगी। भौतिक संरचना की दृष्टि से भारत के पठार का उत्तरी भाग मध्य प्रदेश की सीमाओं के अंतर्गत आता है। कौन के अंतर्गत आता है? मध्य प्रदेश की सीमाओं के अंतर्गत आता है। उत्तरी सीमा पर यमुना पार का जल और मैदान प्रारंभ हो जाता है। उत्तरी सीमा को आप उत्तरी सीमा को पार करेंगे तो यमुना का, यमुना के पार आपको क्या मिलेगा, यमुना पार का जल और मैदान प्रारंभ होगा। पश्चिम की ओर चंबल नदी पार करते ही अरावली की श्रेणियाँ, सीढ़ियाँ नहीं है श्रेणियाँ मिलेंगी, क्या श्रेणियाँ। और पूर्व में छोटा नागपुर का पठार भी आपको देखने को मिल जाएगा। और लगभग उसी बनावट व ऊंचाई के भाग बघेलखंड के पठार मिलते हैं। और दक्षिण में ताप्ती नदी को पार करने पर आपको प्रायद्वीप पठार प्रारंभ हो जाता है, ठीक ना। तो अब ये जितनी भी ये मैंने थोड़े इंपॉर्टेंट थॉट्स यहाँ लिखे हुए हैं बस, तो आपको इनको अच्छे से पढ़ लेना है, याद कर लेना है और नोट्स कर लेना है। जो भी आपको डाउट है तो आप हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं कि सर हमें ये डाउट हो रहा है, तो हम उसको आपकी सॉल्यूशन कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। THANKS FOR WATCHING MY YOUTUBE CHHANEL. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको लाइक ज़रूर कर दीजिए करें और सब्सक्राइब कर लिए करें अपना चैनल, जिससे कि क्या हो कि मैं हर रोज़ आपको लेटेस्ट वीडियो डालता हूँ, वो वीडियो आपके पास पहुँच सके, ठीक ना। तो यही है मेरा आज का लास्ट आज लेक्चर। अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो आप इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। THANKS FOR WATCHING MY YOUTUBE CHHANEL STEP STUDY CENTER by Mukul sir.